हेलो दोस्तों, आज हम करने जा रहे हैं English Grammar में जितनी भी Helping Verbs हैं, यानी कि टोटल 23 Helping Verbs, सभी के हिंदी में मीनिंग और एग्जाम्पल्स, ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ कि इन सभी Helping Verbs को हम कहाँ और कैसे इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले है इज़। इज़ का मीनिंग होता है है, जैसे यह एक कार है, दिस इज़ अ कार। फिर है एम, जिसका मीनिंग होता है हूँ, मैं एक शिक्षक हूँ, I am a teacher. Are हैं, वे मेरे मित्र हैं, दे आर माय फ्रेंड्स। फिर है वॉज, जिसका मतलब है था या थी, वह मेरा सबसे खास दोस्त था, he was my best friend. फिर है वर, जिनका मतलब होता है थे, तुम बहुत बीमार थे, यू वर वेरी सिक। फिर है विल, इसका मीनिंग होता है गा, गे और गी, जैसे मैं आज रात सिनेमा जाऊंगा, I will go to the cinema tonight. दोस्तों, मॉडर्न इंग्लिश में विल का यूज़ सभी सब्जेक्ट्स के साथ हो सकता है। आपको सिर्फ एक बात का ध्यान देना है, जो शैल है उसका यूज़ आई और वी के साथ होगा जहां हम सवाल पूछते हैं। जैसे शैल का मतलब होता है गा, गे, गी। तो ये सवाल है, क्या हम कल मिलेंगे, shall we meet tomorrow. Next है कैन, जिसका मतलब होता है सकता है, सकती है, सकते हैं या सकता हूँ। जैसे मैं घुड़सवारी कर सकता हूँ, I can ride a horse. Next है मे, जिसका मीनिंग है शायद, शायद वो आज का मैच ना जीत पाएँ, they may not win today's match. अगला है हमारा कुड, इसमें एबिलिटी का पता चलता है पास्ट में, जैसे हो सकता था, हो सकते थे या सकती थी। जैसे मैं वह काम आसानी से कर सकता था, I could do that task easily. Next है वुड, जिसका मतलब होता है ऐसा होता या किया होता। फॉर एग्जाम्पल, मुझे ये कैसे पता होता, how would I know it. मुझे अगर पता होता तो मैंने तुम्हें बता दिया होता, I would have told you if I knew anything. Next है हैज़, जिसका मतलब होता है पास होना। फॉर एग्जाम्पल, उसके पास पांच पोशाकें हैं, she has five dresses. Next है हैव, जिसका मतलब भी होता है पास हैं। हैज़ और हैव में दोस्तों एक ही डिफरेंस है कि जो हैज़ है वो आता है ही, शी, इट या किसी भी एक सिंगुलर नाउन के साथ, और हैव आता है आई, वी, यू, दे और प्लूरल नाउन के साथ। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास एक कार है, I have a car.
फिर है हैड, जिसका मतलब होता है आपके पास था। दोस्तों जो हैड है वो हैज़ और हैव का ही पास्ट फॉर्म है। जैसे उसके पास एक विकल्प था, she had a choice. और जो हैड है दोस्तों ये सभी सब्जेक्ट्स के साथ लग सकता है। नेक्स्ट है हमारा बी, जो कि एक बेस फॉर्म है जिसका मीनिंग होता है होना। फॉर एग्जाम्पल, बेवकूफ़ मत बनो, यानी कि बेवकूफ़ होना, डोंट बी स्टूपिड। नेक्स्ट है बीइंग, यानी कि हो रहा है, वह ज़िद्दी हो रहा है, he is being stubborn. Next है बीन, जैसे रहा था। फॉर एग्जाम्पल, मैं कड़ी मेहनत कर रहा था, I had been working hard. Next है शुड, इसका मतलब होता है चाहिए। ये सजेशन में और एडवाइस देने में यूज़ होता है। जैसे मुझे नौ बजे से पहले काम पर होना चाहिए, I should be at work before nine o'clock. Next है माइट, इसका मतलब होता है शायद ही ऐसा हो, बहुत ही कम पॉसिबिलिटी हो, तभी हम माइट का यूज़ करते हैं। जैसे मैं आज शायद ही ऑफिस जाऊं, I might go to the office today. Next है मस्ट, इसका मतलब होता है जब आपके पास और कोई रास्ता ना हो या कोई ऑप्शन ही ना हो, इसका मतलब होगा करना ही चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, आपको यातायात नियमों का पालन करना चाहिए, you must follow traffic rules. Next है डू, जिसका मतलब होता है करना। फॉर एग्जाम्पल, क्या तुम मुझे पसंद करती हो, do you like me. Next है हमारा डज, इसका भी मतलब होता है करना। दोस्तों डू और डज में एक फ़र्क है, जो डज है वो आता है ही, she, it या किसी भी एक सिंगुलर नाउन के साथ, जैसे कोई नाम हो अमित, सुमित, सीता या गीता। और जो डू है वो आता है प्रेजेंट टेंस में आई, वी, यू, दे या प्लूरल नाउन के साथ। फॉर एग्जाम्पल, वह मेरी बात नहीं मानता, he does not listen to me. Last है हमारा डिड. दोस्तों डिड भी हैड की तरह डू और डज की ही पास्ट फॉर्म है। इसका मतलब होता है आपने कुछ किया था, जैसे मैंने तुम्हारी शिकायत नहीं की थी, I did not complain about you. So friends, अगर आपको मेरी आज की कोशिश अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। अगर आप ऐसी ही वीडियोस चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट कर कर मुझे बताइएगा कि आपको ऐसी ही और भी वीडियोस चाहिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आप इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज़ करना चाहते हैं तो आप मेरी इस ऐप पर आकर इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज़ अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ज्वाइन कर सकते हैं। So till next video, stay fit, stay healthy, bye bye and love you all. Take care everyone.